नमस्कार, आज मैं आप लोगों के लिए कुछ अच्छी निंद लेने के टिप्स लेके आई हूँ टिप्स नमबर वन, स्लिप हाईजिन का ध्यान रखें, हर रात एक हिसमे पर बिश्तर पर जाएं, और पर तेक सुबह एक हिसमे पर उठें टिप्स नमबर दो, सुनुचित करें कि आपका बेडरूम सांत वे आराम देह हो, और उसमें अंधेरा हो या वे तापमान बहुत अधिक या कमना हो टिप्स नमबर त्री, टीवी, कैंप्यूटर और स्मार्ट फोन जैसे इलेक्टरोनिक उपकरनों को बेडरूम से हटा दे टिप्स नमबर च्यार, सोने से पहले हैवी मील लेने से बचें, रात का बोजन सोने से दो तीन गंटे पहले ही कर लेना चाहिए टिप्स नमबर पांच, सोने से पहले कैफिन युकतें, पदार्थ और सरब का सेवन भी ना करें टिप्स नमबर च्यार, रात को सोने से पहले बलू लाइट के संप्रक में कम से कम आएं बलू लाइट आपकी निंद की क्वालिटी को खराब कर देती है टिप्स नमबर शाथ, नियमित रूप से थोड़ा व्याम करें दिन के दोरान सारिक रूप से सकरियर हैने से आपको रात में अधिक आसानी से सोने में मदद मिल सकती है टिप्स नमबर आठ, अगर आपको अनिंदरा की समस्या हैं तो देनिक दूप या करत्रिम तेज रोशनी नीद की गुणोता में सुधार करने में आपकी मदद कर शकती है टिप्स नमबर नो, सोने से पहले कुछ हर्बल्टी जैसे केमो माइल, टी या पेपर मिट टी आदी का सेवन करें या स्लिप की क्वाल्टी को सुधार करने में मदद करती है टिप्स नमबर दस दिन में लंबी जबकी आपकी स्लिप क्वालिटी को डिस्टरब कर सकती है अगर आपको रात में सोने से परेशानी होती है तो दिन में जबकी लिए ना बंद कर दें या नेप टाइम का कम कर दें टिप्स नमबर ग्यारा अच्छी निंद पाने के लिए सो सोने से पहले कुछ रिलेक्शन तकनिकों का सहरा ले लिया जा सकता है हाट सावर मेडिटेशन या म्यूजिक सोने से तन मन को सांत होने में मदद मिलती है और रात में अच्छी निंद आती है टिप्स नमर बारा आपका बिस्तर गंदा गदा और तक्या नींद की गुणवत्ता और जोडों या पिट को दर्द को भूत पर बावित कर सकता है इसलिए अपने बिस्तर पर विशेश ध्यान दें तिप्स नमर तेरा देर रात को तरल्पदार्थ का सेवन कम से कम करने की कोशिस करें अन्यता यूरेंशन आपकी नींद में खलल पैदा कर सकता है साथ ही सोने से ठीक पहले बातरूम अविश्य जाएं तिप्स नमर चोदा सोने से दो से तीन गंटे पहले अपने घर वे कमरे की लाइट को एक दम डिम कर दें कम रोशनी का सतर आपके मस्तिक को मेला टोनिक करन जाता है और जिसे नीद अच्छी आती है टिप्स नमर पंद्रा बैड टाइम में अलका साभी सोर आपकी नीद को डिस्टैप कर सकता है इसलिए अपने घर को सोतिस में साउंड प्रूफ बनाने की कोशिस करें आप वाइट नाइज एपिया एयर प्लग भी ट्राइग कर सक होता है टिप्स नमर 17 कुछ लोग सोने के लिए नींद की दवाया लेते हैं गहरी नींद के लिए ग्रेलून उसका यह है आपकी आदत बन सकती है और उसके दुस्ट पर बाग हो सकते हैं इसलिए दवायों के स्थान पर अपने लाइफ स्टैल में बदलाव करने का प्रिया पर अच्छी निंद नहीं आती टिप्स नमर 19 अगर आप अलारम क्लॉक का इस्तेमाल करते हैं तो अपने आँखों के सामने ना रखें इसमें एक तनाव पैदा होता है और अच्छी निंद नहीं आती टिप्स नमबर 20 अपनिया सहित कई स्थिद्या खराब निंद का कान ब कैसे लगी और मेरी वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और साथ में बैल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो डालू उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और मेरी वीड दिए दिन्यकले, थाइए पूर वाचिन